ओम शांति। आज 21 अप्रैल 2021 के मधुर महावाक्य है और aaj ki murli में बाबा कहे, बच्चे बाबा तुम्हें सत्य ज्ञान का प्रकाश देते हैं, जिस प्रकाश से अनेक प्रकार का अंधियारा समाप्त हो जाता है। अंधियारा जो मैं और मेरेपन से आरंभ होता है, अर्थात व्यक्ति जब देह अभिमान के वश होता है तो जीवन के अंदर अनेक प्रकार से अंधियारा छा जाता है और इसीलिए मनुष्य विकारों के वशीभूत होकर कर्म करता है। तो इसीलिए बाबा आकर सबसे पहला अंधकार यही समाप्त करते, ये जागृति देते हुए कि तुम आत्मा हो, और इसीलिए आत्मनिश्चय करके स्वयं को आत्मस्थिति में स्थित करना है। साथ ही साथ बाबा कहे, दूसरा अंधकार अनेक प्रकार के भक्ति मार्ग के रीत रस्म रिवाजों का अंधकार है, जिसकी स्पष्ट समझ न होने कारण मनुष्य आज अंधियारे में भटक रहा है, कई क्रियाएं कर रहा है लेकिन कुछ भी पता नहीं कि क्यों कर रहा है। तो बाबा ने सत्य ज्ञान का प्रकाश देते हुए हम आत्माओं में उजियारा भरा है, अर्थात हमें एक स्पष्ट राह प्राप्त हुई है जिस राह पर हमें चलना है। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, तुम अभी सत्य बाप द्वारा सच्ची बातें सुन सोजरे में आए हो, तो तुम्हारा कर्तव्य है सबको अंधियारे से निकाल सोजरे में लाना। प्रश्न है aaj ki murli का, जब तुम बच्चे किसी को ज्ञान सुनाते हो तो कौन सी एक बात जरूर याद रखो? उत्तर है, मुख से बार बार बाबा बाबा कहते रहो, इससे अपनापन समाप्त हो जाएगा।
वर्षा भी याद रहेगा। बाबा कहने से सर्वव्यापी का ज्ञान पहले से ही खत्म हो जाता है। अगर कोई कहे भगवान सर्वव्यापी है तो बोलो बाप सबके अंदर कैसे हो सकता है। aaj ki murli का गीत है, आज अंधेरे में है इंसान। ओम शांति। बच्चों ने क्या कहा और किसको पुकारा? आज अंधेरे में है इंसान, तो ये बच्चों ने क्या कहा और किसको पुकारा? हे ज्ञान के सागर अथवा हे ज्ञान सूर्य बाबा, भगवान को बाबा कहा जाता है ना। भगवान बाप है तो तुम सब बच्चे हो। बच्चे कहते हैं हम अंधेरे में आकर पड़े हैं, आप हमें सोजरे में ले जाओ। बाबा कहने से सिद्ध होता है कि बाप को पुकारते हैं। बाबा अक्षर कहने से लव आ जाता है, क्योंकि बाप से वर्षा लिया जाता है। सिर्फ ईश्वर व प्रभु कहने से बाप के वर्षे की रसना नहीं आती है। जब परमात्मा को पिता कहते हैं, बाप है हमारा ये मानते हैं, तो बाबा कहे वर्षे की रसना आती है। प्रभु ईश्वर कहने से वो रसना नहीं आती है। बाबा कहने से वर्षा याद आ जाता है। तुम पुकारते हो बाबा हम अंधेरे में आकर पड़े हैं, आप अभी फिर ज्ञान से हमारा दीपक जगाओ, क्योंकि आत्माओं का दीपक बुझा हुआ है। मनुष्य मरते हैं तो बारह दिन दिए जगाते हैं। मनुष्य जब शरीर छोड़ता है तो बारह दिन तक दीवा जगाते हैं। एक धृत डालने के लिए बैठा रहता है कि कहाँ दीवा बुझ न जाए। बाप समझाते हैं, तुम भारतवासी सोजरे में अर्थात दिन में थे, अब रात में हो। बारह घंटा दिन, बारह घंटा रात, वह है हद की बात। यह तो बेहद का दिन और बेहद की रात है, जिसको कहा जाता है ब्रह्मा का दिन सतयुग त्रेता, ब्रह्मा की रात द्वापर कलयुग। रात में अंधियारा होता है, मनुष्य ठोकरें खाते रहते हैं।
भगवान को ढूंढने के लिए चारों तरफ फेरे लगाते हैं, परंतु परमात्मा को पा नहीं सकते। परमात्मा को पाने के लिए ही भक्ति करते हैं। कितने मनुष्य भक्ति करते हैं। द्वापर से भक्ति शुरू होती है, अर्थात रावण राज्य शुरू होता है। दशहरे के भी एक स्टोरी बनाई है, दशहरे की भी बाबा कहे एक स्टोरी बनाई है। स्टोरी हमेशा मनोमय बनाते हैं, जैसे बाइस्कोप नाटक आदि बनाते हैं। श्रीमद् भगवत गीता ही है सच्ची। परमात्मा ने बच्चों को राजयोग सिखाया, राजाई दी, फिर भक्ति मार्ग में बैठकर स्टोरी बनाते हैं। व्यास ने गीता बनाई, अर्थात स्टोरी बनाई। सच्ची बात तो बाप द्वारा तुम अभी सुन रहे हो। हमेशा बाबा बाबा कहना चाहिए। परमात्मा हमारा बाबा है, नई दुनिया का रचयिता है, तो जरूर उनसे हमको स्वर्ग का वर्षा मिलना चाहिए। अभी तो चौरासी जन्म भोग हम नरक में आकर पड़े हैं। बाप समझाते हैं, बच्चों तुम भारतवासी सूर्यवंशी चंद्रवंशी थे, विश्व के मालिक थे, दूसरा कोई धर्म नहीं था। उसको स्वर्ग अथवा कृष्णपुरी कहा जाता है। यहाँ है कंसपुरी। बाप दादा याद दिलाते हैं, लक्ष्मी नारायण का राज्य था। बाप ही ज्ञान का सागर, शांति का सागर, पतित पावन है, न कि पानी की गंगा। सब ब्राइड्स का एक ही भगवान ब्राइड ग्रूम है, यह मनुष्य नहीं जानते। इसलिए पूछा जाता है, आत्मा का बाप कौन है? तो मूंझ पड़ते हैं। जब ये प्रश्न पूछते हैं कि आत्मा का बाप कौन है, तो मूंझ पड़ते हैं, कहते हैं हम नहीं जानते। अरे आत्मा, तुम अपने बाप को नहीं जानते हो? कहते हैं गॉड फादर। फिर पूछा जाता है उनका नाम रूप क्या है? गॉड फादर का नाम रूप क्या है? गॉड को पहचानते हो? तो कह देते हैं सर्वव्यापी है। अरे बच्चों का बाप कब सर्वव्यापी होता है क्या? रावण की आसुरी मत पर कितने बेसमझ बन जाते हैं। देह अभिमान है नंबर वन।
मनुष्य जीवन में अंधकार फैलने का कारण ही है ये देह अभिमान, जो बाबा कहे नंबर वन। अपने को आत्मनिश्चय नहीं करते, कह देते मैं फलाना हूं। यह तो हो गई शरीर की बात, असल में स्वयं कौन है ये नहीं जानते। मैं जज हूं, मैं यह हूं, मैं मैं करते रहते हैं। बाबा कहे मैं मैं कहते रहते हैं, परंतु यह रॉन्ग है। मैं और मेरा यह दो चीज है। आत्मा अविनाशी है, शरीर विनाशी है। नाम शरीर पर पड़ता है, नाम शरीर पर पड़ता है, आत्मा का कोई नाम नहीं रखा जाता है। बाप कहते हैं मेरा नाम शिव ही है। बाबा ने बताया अपना परिचय, मेरा नाम शिव ही है। शिव जयंती भी मनाते हैं। अब निराकार की जयंती कैसे हो सकती? वह किसमें आते हैं यह किसको पता नहीं। सब आत्माओं का नाम आत्मा ही है। परमात्मा का नाम है शिव, बाकी सब है शालिग्राम। आत्माएं बच्चे हैं, एक शिव सब आत्माओं का बाप है, वह है बेहद का बाप। उनको सब पुकारते हैं कि आकर हमें पावन बना। हम दुखी है, आत्मा पुकारती है। दुख में सब बच्चे याद करते हैं और फिर यही बच्चे सुख में रहते हैं तो कोई भी याद नहीं करते। बाबा के दुख में तो सब याद करते, परंतु यही बच्चे जब सुख में चले जाते तो कोई भी याद नहीं करते। दुखी बनाया है रावण ने। बाप समझाते हैं यह रावण तुम्हारा पुराना दुश्मन है, यह भी ड्रामा का खेल बना हुआ है। तो अभी सब अंधियारे में है, इसलिए पुकारते हैं हे ज्ञान सूर्य आओ, हमको सोजरे में ले जाओ। भारत सुखधाम था तो कोई पुकारते नहीं थे, कोई अप्राप्त वस्तु नहीं थी। स्वर्ग में कोई भी अप्राप्त वस्तु नहीं थी। यहाँ तो चिल्लाते रहते हैं हे शांति देवा। बाप आकर समझाते हैं शांति तो तुम्हारा स्वधर्म है। ये स्मृति जागृत की बाबा ने आते ही कि तुम ये देह नहीं आत्मा हो और तुम्हारा स्वधर्म शांति है। गले का हार है, आत्मा शांति धाम की रहवासी है। शांति धाम से फिर सुखधाम में आती है।
बाबा कहे, आत्मा शांति धाम की रहवासी है, शांति धाम से फिर सुखधाम में जाती है, वहां तो सुख ही सुख है, तुमको चिल्लाना नहीं होता है, दुख में ही चिल्लाते हैं, रहम करो, दुख हरता सुख करता बाबा आओ, शिव बाबा मीठा बाबा फिर से आओ। आते जरूर है, तब तो शिव जयंती मनाते हैं। श्री कृष्ण है स्वर्ग का प्रिंस। शिव जयंती यादगार ही है कि शिव बाबा इस धरा पर आए, ताकि श्री कृष्ण है स्वर्ग का प्रिंस, उनकी भी जयंती मनाते हैं। परंतु कृष्ण कब आया यह किसको भी पता नहीं। राधे कृष्ण ही स्वयंवर के बाद लक्ष्मी नारायण बनते हैं, ये कोई भी नहीं जानते। मनुष्य ही पुकारते रहते हैं, ओ गॉड फादर। अच्छा, उनका नाम रूप क्या है? तो कह देते हैं नाम रूप से न्यारा। तो कह देते कि नाम रूप से न्यारा है। अरे तुम कहते हो गॉड फादर, फिर नाम रूप से न्यारा कह देते हो। आकाश पोलार है, उनका भी नाम है आकाश। तुम कहते हो हम बाप के नाम रूप आदि को नहीं जानते। अच्छा, अपने को जानते हो? तो कहेंगे, क्या कहेंगे? हाँ, हम आत्मा है। अच्छा, आत्मा का नाम रूप बताओ। फिर कह देते आत्मा सो परमात्मा। कितना अज्ञानता का अंधकार छाया हुआ है। तो बाबा कहे, फिर कह देते आत्मा सो परमात्मा है। आत्मा नाम रूप से न्यारी तो हो नहीं सकती। आत्मा एक बिंदी स्टार मिसल है। तब बाबा आकर के हमें अपना परिचय भी देते हैं कि आत्मा एकदम बिंदी स्टार मिसल है, भ्रुकुटी के बीच में रहती है। जिस छोटी सी आत्मा में चौरासी जन्मों का पार्ट नोंदा हुआ है, ये बहुत समझने की बात है। इसीलिए सात रोज भट्टी गाई हुई है। द्वापर से रावण राज्य शुरू हुआ है, तब से विकारों की प्रवेशता हुई है। सीढ़ी उतरते आए हैं, अब सबको ग्रहण लगा हुआ है, काले हो गए हैं, इसलिए पुकारते हैं, हे ज्ञान सूर्य आओ।
सब आत्माएं एकदम काली हो गई। तो बाबा कह पुकारते हैं, हे ज्ञान सूर्य आओ, आकर हमको सोजरे में ले जाओ। ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। बुद्धि में बाप आता है, ऐसे नहीं ज्ञान अंजन गुरु दिया, गुरु तो ढेर है, उनमें ज्ञान कहाँ है, उनका थोड़ी गायन है। ज्ञान सागर पतित पावन सर्व का सदगति दाता एक ही बाप है, फिर दूसरा कोई ज्ञान दे कैसे सकता? साधु लोग कह देते हैं भगवान से मिलने के अनेक रास्ते हैं। शास्त्र पढ़ना, यज्ञ तप आदि करना, ये सब भगवान से मिलने के रास्ते हैं। लेकिन पतित फिर पावन दुनिया में जा कैसे सकते हैं? पूछना चाहिए उनको कि चलो ये सब तो भगवान से मिलने के रास्ते, फिर पतितों को पावन बनाएगा कौन और वो कहाँ जा सकते हैं? लेकिन पतित फिर पावन दुनिया में जा कैसे सकते हैं? बाप कहते हैं मैं खुद आता हूँ। बाप कहते हैं मैं खुद आता हूँ। भगवान तो एक ही है, ब्रह्मा विष्णु शंकर भी देवता है, उन्हें भगवान नहीं कहेंगे, उनका भी बाप शिव है। प्रजापिता ब्रह्मा तो यहाँ ही होगा ना, प्रजा यहाँ है, नाम भी लिखा हुआ है प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इंस्टीट्यूशन। तो बच्चे ठहरे ढेर भी के हैं, वर्षा शिव से मिलता है न कि ब्रह्मा से। वर्षा देने वाला शिव बाबा है न कि यह ब्रह्मा। वर्षा दादे से मिलता है, ब्रह्मा द्वारा बैठकर स्वर्ग में जाने लायक बनाते हैं। ब्रह्मा द्वारा बच्चों को एडॉप्ट करते हैं। बच्चे भी कहते हैं बाबा हम आपके ही हैं, आपसे वर्षा लेते हैं। ब्रह्मा द्वारा स्थापना होती है विष्णुपुरी। शिव बाबा राजयोग सिखाते हैं, श्रीमत अथवा श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ भगवान की गीता है। भगवान एक ही निराकार है। बाप समझाते हैं तुम बच्चों ने चौरासी जन्म लिए हैं। आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल। बहुकाल से अलग तो भारतवासी ही थे, दूसरा कोई धर्म नहीं था। वही पहले पहले बिछड़े हैं। बाप से बिछड़कर यहाँ पाठ बजाने आए हैं।
बाबा कहते हैं, हे आत्माएं, अब मुझ बाप को याद करो। यह है याद की यात्रा अथवा योग अग्नि। तुम्हारे सिर पर जो पापों का बोझा है वह इस योग अग्नि से ही भस्म होगा। हे मीठे बच्चे, तुम गोल्डन एज से आयरन एज में आ गए हो। अब मुझे याद करो। यह बुद्धि का काम है ना। देह सहित देह के सब संबंध छोड़ माम एकम याद करो। तुम आत्मा हो ना, यह तुम्हारा शरीर है। मैं मैं आत्मा करती है। मैं मैं कौन करता है? बाबा कहे मैं मैं आत्मा करती है। तुमको रावण ने पतित बनाया है। ये खेल बना हुआ है, पावन भारत और पतित भारत। जब पतित बनते हैं तो बाप को पुकारते हैं, राम राज्य चाहिए कहते भी है, परंतु अर्थ को नहीं समझते। ज्ञान देने वाला ज्ञान का सागर तो एक ही बाप है। बाप ही आकर सेकंड में वर्षा देते हैं। अभी तुम बाप के बने हो, बाप से सूर्यवंशी चंद्रवंशी वर्षा लेने। बाबा के बनते क्यों हैं? क्योंकि बाबा से ही हमें सूर्यवंशी चंद्रवंशी वर्षा प्राप्त होता है। फिर सतयुग त्रेता में तुम अमर बन जाते हो। वहां ऐसे नहीं कहेंगे कि फलाना मर गया। अमर अर्थात कि जहां मृत्यु का भय नहीं है, उस अर्थ में कहा अमर। बाकी जिसने शरीर धारण किया वो शरीर छोड़ेंगे भी जरूर, लेकिन बाबा कहे ऐसे नहीं कहेंगे कि फलाना मर गया। सतयुग में अकाले मृत्यु होती नहीं, तुम काल पर जीत पाते हो तो पूरी आयुष्य भोग करके फिर स्व इच्छा से शरीर त्यागते हैं। दुख का नाम नहीं रहता, उनको कहते हैं सुखधाम। बाप कहते हैं हम तो तुमको स्वर्ग की बादशाही देते हैं। बाबा आकर के हम बच्चों को स्वर्ग की बादशाही देते हैं। वहां तो बहुत वैभव है। भक्ति मार्ग में मंदिर बनाए हैं। उस समय भी कितना धन था। भारत क्या था, बाकी और सब आत्माएं निराकारी दुनिया में थी। बच्चे जान गए हैं, ऊंच ते ऊंच बाबा अब स्वर्ग की स्थापना कर रहे हैं। ऊंच ते ऊंच है शिव बाबा, फिर है ब्रह्मा विष्णु शंकर सूक्ष्म वतनवासी, फिर यह दुनिया।
ज्ञान से ही तुम बच्चों की सदगति होती है। गाया भी जाता है ज्ञान भक्ति वैराग्य। गाते भी है ज्ञान भक्ति और वैराग्य। पुरानी दुनिया से वैराग्य आता है क्योंकि सत्युग की बादशाही मिलती है। अब बाप कहते बच्चे मामेकम याद करो, मेरे को याद करते तुम मेरे पास आ जाएंगे। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। aaj ki murli से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, सिर पर जो पापों का बोझा है उसे योग अग्नि से भस्म करना है। बुद्धि से देह सहित देह के सब संबंध छोड़ एक बाप को याद करना है। दूसरी पॉइंट, पुकारने व चिल्लाने के बजाय अपने शांत स्वधर्म में स्थित रहना है। शांति गले का हार है। देह अभिमान में आकर मैं और मेरा शब्द नहीं कहना है। स्वयं को आत्मनिश्चय करना है। आज का बाबा का मधुर वरदान है, अपनी श्रेष्ठ स्थिति द्वारा माया को स्वयं के आगे झुकाने वाले हाईएस्ट पद के अधिकारी भव। अपनी श्रेष्ठ स्थिति द्वारा माया को स्वयं के आगे झुकाने वाले हाईएस्ट पद के अधिकारी भव। जैसे महान आत्माएं कभी किसी के आगे झुकती नहीं है, उनके आगे सभी झुकते हैं। ऐसे आप बाप की चुनी हुई सर्वश्रेष्ठ आत्माएं कहाँ भी कोई भी परिस्थिति में व माया के भिन्न भिन्न आकर्षण करने वाले रूपों में अपने को झुका नहीं सकते। जब अभी से सदा झुकाने की स्थिति में स्थित रहेंगे तब हाईएस्ट पद का अधिकार प्राप्त होगा। ऐसी आत्माओं के आगे सतयुग में प्रजा स्वमान से झुकेगी और द्वापर से आप लोगों के यादगार के आगे भक्त झुकते रहेंगे।
आज का स्लोगन है, कर्म के समय योग का बैलेंस ठीक हो तब कहेंगे कर्म योग। कर्म के समय योग का बैलेंस ठीक हो तब कहेंगे कर्म योग। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.